हेलो हाई गाईस हुआ हूँ फैमनी स्टवरी बेलकम स्टूडियो लिस्ट नाज वी वादस और सब्सक्राइबर्स गाईस कैसे आप सब मैं उम्मीद करता हूं सवस्त होंगे मस्त होंगे उपनी तहरी में बैस्त होंगे बेटा आज के वीडियो प्रवेदिक कला से ना होकर क एक टीजीटी आर्ट से संबंधित रहने वाला है टीजीटी आर्ट और पीजीटी आर्ट टीजीटी आर्ट दोनों में एक कामन सब्जेक्ट है और जो है यह जो चैप्टरे आसित कुमार हलद düşüns पूछ ले जाता है पंगाल सेली में अगर नरलाल बोस से कुएशनस नहीं पुछा गया तो असित कुमार हल्दर से पुछा जाएगा अगर असित कुमार हल्दर से नहीं पुछा गया छितिनाद मुझमदार से पुछा जाएगा तो टापिक इंपोर्टेंट हैं कभी-कभी तीनों से एक एक क्वेस्टन्स पूछ ले जाते हैं इसलिए आज हम लोग असित कुमार हल्दर से सम्मदित कुछ 8-10 महत्मों क्वेस्टन्स देख लेने वाले हैं असित कुमार हल्दर का जनम होता है 10 सितंबर 1890 को कोलकाटा में पस्षिम मंगल की राजधानी है कोलकाटा वरतमान में मुक्यमंतरी ममता बनरजी जी है ध्यान रखना है कई बार क्वेस्टन्स ये छपा है आसित कुमार हल्दर किस आर्ट कालेज के प्रथम भारतिये प्रेंस्पल बनाये जाते हैं तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनू में इस्थित है भारत खंडे कालेज उसे आर्ट कालेज का दर्चा दिया गया है उसी के पहले भारतिये प्रेंस्पल बनाये जाते हैं सित कुमार हल्दर जी बहुत बार ये रिपीट वा क्वेस्टन त्यान रखना है नेक्ट जो इनसे important questions पुछा आता है वो ये कि इन्होंने कुछ महत्पूर जो है भित्ती चित्रण है जिसे कुछ महत्पूर भित्ती चित्रण की प्रतलिपियां तियार किया है जिसमें बाग गोफा आती है अजनता आती है जोगी मारा आती है तो बाग जनता और जोगी मारा गोफाओं में भित्ती चित्रों की प्रतलिपियां तियार करने के लिए असित कुमार हल्धर फेमस है कई बार ये गए है अजनता और बाग में जा करके इन्होंने प्रतलिपियां तयार की है जोगी मारा में भी इन्होंने प्रतलिपियां तयार की है ध्यान रखना है तो बाग अजनता और जोगी मारा की प्रितलिपिया तियार करने वाली एक मातर कला कारकून है तो असित कुमार हर्दर जी है इनके साथ ननलाल बोस का भी नाम चुड़ता है क्योंकि इनके साथ रहे हैं Next जो Important Question आता है वो असित कुमार हर्दर की एक पुस्तक है उस प्रसिध पुस्तक का नाम पुछा गया है तो Our Heritage in Art Our Heritage in Art इनके पुस्तक का नाम है और एक पुस्तक और है Art and Tradition Art and Tradition तो दू महत्मूर पुस्तके हैं इन्हें याद रखना है, सदा याद रखना है अगर आपको TGT या PGT Art देना है तो Next, असित कुमाल हरधर जाने चाहते हैं तो बटिया या आधुनिक कलाकार है आधुनिक कलाकार के रूप में जाने चाते हैं क्योंकि आप जानते हैं 1890 से 1890 से 1964 तक इनका कारेकाल रहा है तो या आधुनिक लेबल के कलाकार है अच्छे कलाकार है और ये लखनों में प्रेंस्पल भी रहे हैं कलेच लखना होगे असित कुमाल हरलः के एक फेमस चित्र है परसिद्ध चित्र द्रोब है 1914 में प्रकासित होता है और ये एक पुस्तक में प्रकासित होता है तो पुस्तक का नाम बताना है तो myths of the Hindus and Buddhists इस पुस्तक में इनका द्रोब नामक चित्र प्रकासित होता है 1914 में चित्र प्रकासित होता है ध्यान रखना है 1914 ठीक इसकी PDF आपको पेड़ गुरूप में मिल जाएगी जो वरतमान समय में पेड़ गुरूप चल रहा है प्राबे दिक कला का उसमें आपको इसकी PDF मिल जाएगी नेस्ट एक important facts आता है हल्दर की मधूरता का महान इसमारक कौन सा चित्र है तो बिटा हल्दर की मधूरता का महान इसमारक चित्र बनाये गया है दा फ्लैम आफ म्यूजिक दा फ्लैम आफ म्यूजिक है फिर संगीत की लोव में ये चित्रित क्या गया है अंदिम question है असित कुमार हल्दर के परसिद चित्र तो बिटा सबसे फेमस जो चित्र हैं बार बार पुछे गये हैं उसमें अकबर चित्रिन का कई बार पूछा गया है अकबर और अकबर के साथ-साथ कुलाण और रितु शंगारम भी कई बार पूछे गये है तो कुलाण और रितु शंगारम उमर ख्यायम भी है तो महत्पूर्ड जो है इनके चित्र हैं जो बार बार रिपीट में सबसे आदबार अखबर और लितुशंगार पूछा गया है हलाकि इनसे अभी तक जितने भी questions बने हैं उनको हम लोगों ने कबर कर रखा है और प्रिबेसर के questions के साथ हम लोग देखते रहेंगे तो ये वीडियो आपको कैसे लिगी अगर चैनल पर पहली बार जोड़ रहा है चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन प्रस कर लें क्योंकि चैनल आपको बहुत सारी तैयारिया जो कि आर्ट से संबंदित है फ्री आफकास्ट खरवाता है मिलते नेक्स अबने में अजया पदान एता क्ली जेंद